मुश्किलों से कह दो कि उलझा ना करे हमसे, मुश्किलों से कह दो कि उलझा ना करे हमसे, हमें हर हाल में जीतने का हुनर आता है। सत श्री अकाल, मैं चंद्रप्रकाश ਤੁਹਾਡਾ स्वागत करता हूं। एक खुशखबरी आई है Junior_Engineer पोस्ट के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उन बच्चों को लिए। काफी टाइम से ये चर्चा थी जब से सरकार बदली है कि PUNJAB POWER की वैकेंसीज कब आएंगी। बहुत इंटरनल एक डिटेल मेरे पास आई है। अभी तक काफी बच्चे पूछ रहे थे तो मैं उन्हें साफ मना कर दे रहा था कि जब तक मेरे पास कोई पुख्ता इंफॉर्मेशन नहीं आएगी तो मैं नहीं बोलूंगा। और अब मेरे पास एक बहुत अंदर की जानकारी है, बिल्कुल रिक्रूटमेंट सेल से ली गई एक प्रकार से ये जानकारी है। मैं शुरुआत से थोड़ा सा बताता हूं कि PUNJAB POWER में एक्चुअली चल क्या रहा है। पिछले कुछ चार पांच छह महीनों में, अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो और टेलीग्राम का लिंक कमेंट बॉक्स में है। PUNJAB POWER में चल क्या रहा है वो समझिए सबसे पहले। अभी रिसेंटली लगभग डेढ़ दो महीने पहले एई की ज्वाइनिंग हो चुकी है, ठीक है। एसडीओ पद पे जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं गेट के द्वारा हुए हैं, ये B.TECH वाले बच्चे होते हैं, गेट के द्वारा रिक्रूटमेंट हुई है। एएलएम की वैकेंसी आ चुकी है, 2500 पोस्ट है, आप लोगों को पता है। B.TECH, DIPLOMA, ITI सब अलाउड है, बस एक अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट चाहिए। और अब बारी है DIPLOMA वाले बच्चों की जो कि, अ, जेई के लिए तैयारी कर रहे हैं। केस चल रहा है अभी, जो रिसेंट एक्टिविटी ये है कि PSPCL JE के लिए DIPLOMA को मिनिमम क्वालिफिकेशन कर दिया था कि बच्चों के पास कम से कम DIPLOMA तो हो, अगर उसके बाद B.TECH है तो वही वो भर पाएंगे। अब क्या है, जो लोग केवल B.TECH वाले हैं वो इसे भर नहीं पा रहे हैं PSPCL JE को, तो उन्होंने कर दिया है केस। वो ये कह रहे हैं कि आप, हम हायर क्वालिफिकेशन के हैं तो आप हमें अलाउ करिए, आप ये मिनिमम वाला क्वालिफिकेशन वाला जो कॉलम है ये हटा दीजिए कि, कि आपके पास DIPLOMA के साथ B.TECH होनी चाहिए। अब इस केस की तारीख जो चल रही है, पटियाला में ये केस चल रहा है, केस की तारीख मुकम्मल जो अगली दी गई है वो दी गई है 11 मार्च 2024, मतलब 11 मार्च 2024 को अगली सुनवाई है। हमारे पास इंफॉर्मेशन आई है कि जेई की जो अगली वैकेंसी है वो अगले 1 से 2 महीने में आ जाएंगी, 2 महीने मैक्सिमम आ जाएंगी। और जो वैकेंसी आ रही है वो आ रही है लगभग 200 से 250 पोस्ट, याद रखिएगा। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर केस तो अभी पेंडिंग है, अभी वैकेंसी कैसे आ जाएगी, 11 मार्च का भाई केस है, B.TECH वालों ने केस कर रखा है, जब तक वो सुनवाई नहीं क्लियर होगी तो ये वैकेंसी आ ही नहीं सकती है, फॉर्म कैसे फिलअप होगा। आपका जेन्युइन है, उसका भी मैं आपको यहाँ पर तर्क दे देता हूं, उसका भी मैं आपको यहाँ पे आंसर दे देता हूं। जो लोग PSPCL में PSPCL के लिए तैयारी कर रहे हैं, अगले 2 महीने में वैकेंसी लगभग आएंगी, ये लाइव प्लस रिकॉर्डेड कोर्स है, मतलब रिकॉर्डेड ऑलरेडी है और लाइव भी चल रहा है। बहुत सारे बच्चे अभी पहले से ही तैयारी को ज्वाइन कर चुके हैं और अगर आप भी करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक है कोर्स का, आप लोग एक्सेस कर सकते हैं डायरेक्ट एप्लीकेशन डाउनलोड करके Crest Forum की, याद रखिएगा, क्योंकि समय बहुत ज्यादा नहीं मिलेगा, ये बात मैं बता दूं आपको। जैसे ही मान लीजिए दो महीने बाद, दो ढाई महीने बाद वैकेंसीज आएंगी, वैसे दो महीने मैक्सिमम बोला गया है, जैसी वैकेंसीज आएंगी एक महीना उसका फॉर्म फिलिंग चलेगा और लगभग दो तीन, तीन चार महीने उसे कंडक्ट हो जाएगा एग्जाम। तो आपके पास लगभग पाँच छह महीने हैं और उतना ही टाइम लगता है प्रिपेयर होने के लिए, तो समय मत जाया करिएगा। अब आते हैं अपनी इंफॉर्मेशन पे। ये देखिए, ये भगवंत मान जो सीएम है, ये अभी एसडीओ जो लोग बने हैं, एई जो बने हैं, वो पटियाला में ज्वाइनिंग लेटर उन्होंने दिया था। ये उसकी सेरेमनी की अंदर की फोटो है, जो अंदर सेरेमनी हुई थी उसकी फोटो है, ठीक है। अब यहां पर मैं आगे चीजों को और बता देता हूं आपको कि बच्चे कहेंगे सर ग्यारह मार्च का जो है पहले केस हो रहा है, अब ऐसे तो सर रिक्रूटमेंट कभी क्लियर नहीं होगी, केस की डेट है ना, मतलब कि केस सर खत्म नहीं होगा तो कैसे होगा। याद रखिए राजस्थान हो गया, यूपी हो गया, ये केसेस खूब डाले गए हैं, हर स्टेट में डाले गए हैं। बिहार में भी केस डाला गया था, यूपी में भी केस डाला, इसमें भी ओनली डिप्लोमा अलाउड था यूपी में, जेई में, यूपी में भी बीटेक वालों ने केस डाला, कुछ नहीं हुआ, केस चलता रहा, दो साल ढाई साल केस चलता रहा, पर इस बीच वैकेंसी आती रही और बच्चे क्लियर भी करते रहे। इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल राजस्थान की रीट वैकेंसी को देख लीजिए। रीट वैकेंसी टीचर की वैकेंसी होती है वैसे तो, नॉन इसमें टेक्निकल वाली कोई वैकेंसी नहीं होती। उस वैकेंसी में भी आप देख सकते हैं बच, बच्चों ने उसमें बीएड वालों ने कई बार जो है केसेस किए, पर एक बार सरकार ने फैसला कर लिया कि वो केवल बीटीसी वालों को ही लेंगे, तो उन्होंने भी केस होता रहा, पर वैकेंसी आके क्लियर भी हो गई, कुछ नहीं होता, याद रखिएगा। तो जो डिप्लोमा वाले बच्चे हैं वो इस चीज को दिमाग में डालने की आपकी प्रेफरेंस कहीं ना कहीं ज्यादा विभाग मानेगा। विभाग में ये बात अंदर भी है कि जो भगवंत मान जी के पास जो सीएम है उनके पास जब प्रस्ताव जाता है तो वो मना नहीं करते हैं, वो प्रस्ताव को पास कर देते हैं। ये मैं विभाग की बातें बता रहा हूं कि विभाग में ये चीजें चलती हैं इंटरनली कि दो सौ से जैसे ढाई सौ पोस्ट जो बोली गई है पहले डिपार्टमेंट ने अपने लेवल पे इकट्ठी कर ली, और अब वो जो प्रस्ताव जब सीएम साहब के पास जाएगा तो ये विभाग थोड़ा सा पॉजिटिव है सीएम साहब को लेके कि सीएम साहब इसे पास कर देंगे, सीएम साहब वैकेंसी को लेके मना नहीं करते। ये भी एक पॉजिटिव बात बता रहा हूं जो विभाग की है, किसके लिए, सीएम के लिए। तो आप ये समझ लीजिए कि तैयार तो हो गई है, मतलब ये पूरा आकलन लगा लिया गया है कि पंजाब में कितने लोगों को जेई की जरूरत है, मतलब कितने जेई की जरूरत है लगभग, अब बस ये प्रस्ताव सीएम के पास जाना है और वो लोग वो साइन करेंगे और लगभग ये माना जा रहा है कि वो साइन कर भी देंगे। क्लियर है? तो ऐसी जानकारी, ऐसी अपडेट के लिए टेलीग्राम लिंक को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, कमेंट बॉक्स में है। मुलाकात करेंगे सत श्री अकाल ऐसी ही किसी वीडियो के साथ में। Thank you.